Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आपको sweater design सिखा रही हूँ। ये sweater design आप किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। Baby sweater, ladies sweater, gents sweater, ये बहुत ही सुंदर व ब्यूटीफुल डिज़ाइन है। एक beginner भी इसमें आराम से बना सकता है और ये किस तरीके से बनाया जाता है ये मैं आपको बताऊंगी। मैंने यहाँ पे दो पैटर्न रेडी किए हैं और इसी के ऊपर मैं अगला पैटर्न बताऊंगी। और ये सिक्स रो की डिज़ाइन है। सिक्स रो बार बार रिपीट करने हैं। ये देखिए फ्रेंड, पहला फंदा मैं एज स्टिच निकाल लूँगी, उसके बाद मैं धागा आगे करूँगी। पहली रो देखिए वन टू, टू फंदे सीधे बिनूंगी, फिर धागा पीछे करूँगी। One two three four five, five फंदे मैं सीधे बिनूंगी। देखिए फ्रेंड, पहला फंदा एज स्टिच, टू फंदे उल्टे और फाइव फंदे सीधे। ये ये बार बार ये ये बार बार रिपीट करना है। देखिए टू फंदे उल्टे और फाइव फंदे सीधे। देखिए फिर मैं वही रिपीट करूँगी, वन टू, टू फंदे उल्टे बिनूंगी, धागा पीछे करूँगी और फाइव फंदे सीधे बनूंगी। ये मेरी पहली रो है। पहली रो को हम इस तरीके से निकाल लेंगे, टू फंदे उल्टे और फाइव फंदे सीधे। देखिए मैंने टू फंदे उल्टे, one two three four five, five फंदे सीधे। फिर वही रिपीट, यही बार बार रिपीट होगा पूरी पैटर्न में, टू फंदे उल्टे और फाइव फंदे सीधे। पहली रो। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने पूरी रो निकाल लेनी है। ये देखिए, और लास्ट में मेरे एक फंदा एज स्टिच बचेगा, इसको भी हम लास्ट में दो फंदे उल्टे और एक फंदा एज स्टिच, और एक आगे और एक पीछे मैंने एज स्टिच रखा हुआ है। टू फंदे एज स्टिच हैं और डिजाइन के फंदे हैं। बैक साइड से हमें एक एज स्टिच का फंदा निकालना है। उसके बाद दो फंदे सीधे, सेकंड रो दो फंदे सीधे बिनने हैं, फिर पांच फंदे उल्टे बिन लेने हैं। बैक साइड से हमें ये करना है, दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे। इस तरीके से हमें पूरी रो निकाल लेनी है, दो फंदे सीधे और पांच फंदे उल्टे। Second row one two three four five, इस तरीके से मैं पूरी सेकंड रो को भी निकाल लूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मेरी सेकंड रो भी पूरी निकल चुकी है।
देखिए सेकंड रो भी निकाल ली। अब आ गई हूँ मैं थर्ड रो में। थर्ड रो में मैं मुझे देखिए थर्ड रो एज स्टिच निकालने के बाद दो फंदे उल्टे बुनूंगी, वन टू, दो फंदे उल्टे बुनूंगी और फिर फाइव फंदे सीधे बुनूंगी, वन टू थ्री फोर फाइव। ये देखिए फाइव फंदे उल्टे सीधे बुने। थर्ड रो में भी हमें वही रिपीट करना है, टू फंदे उल्टे फाइव फंदे सीधे, फिर टू फंदे उल्टे फाइव फंदे सीधे। ये देखिए टू फंदे उल्टे फाइव फंदे सीधे। इस तरीके से मैं थर्ड रो को भी निकाल लूँगी। इस तरीके से देखिए थर्ड रो। अब मैं आ गई हूँ फोर रो बैक साइड से। फोर रो बैक साइड से उसी तरीके से निकलेगी, दो फंदे सीधे, टू फंदे सीधे, फाइव फंदे उल्टे, इस तरीके से। टू फंदे रॉन्ग, सर टू फंदे राइट और टू फंदे, फाइव फंदे रॉन्ग। इस तरीके से मैं पूरी रो को निकाल लूँगी। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही आसान डिज़ाइन है और दिखने में बहुत ही सुंदर लगती है। आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और ये बहुत इजी डिज़ाइन है। देखिए मेरी फोर रो भी कंप्लीट होने वाली है। फोर रो कंप्लीट हो गई है। अब आ गए हम फाइव रो में। फाइव रो में हमें ध्यान देना है किस तरीके से करना है। देखिए पहला एज स्टिच निकाल लूँगी, उसके बाद टू वन फंदा सीधा बिन लूँगी और जो ये टू फंदा है उसको भी सीधा बिन लूँगी। टू फंदे के ये फंदे के इसके नीचे जो ये उल्टा फंदा बना है इसको हम उठा लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से उठाएंगे और इसको उल्टा बिन लेंगे, इस तरीके से उल्टा बिनेंगे। देखिए ये देखिए एक फंदा बढ़ा लिया हमने। अब हम धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बिनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, वन टू थ्री, थ्री फंदे हम उल्टे मतलब एक कर देंगे, तीन फंदों का एक कर देंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बिनेंगे और फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पे इस तरीके से जैसे यहाँ पे उठाया हमने उल्टे फंदे के नीचे उसी तरीके से यहाँ पे भी उठा लेंगे। देखिए उल्टे फंदे के नीचे इस तरीके से उठा लिया और एक फंदा ये भी उल्टा इस तरीके से बिन लिया। देखिए एक इधर बढ़ गया, इधर बढ़ गया और यहाँ पे दो घट गए इस तरीके से। फिर एक फंदा सीधा बिनूंगी, ये देखिए दो फंदे उल्टे बिनूंगी, फिर वही रिपीट करूँगी। देखिए यहीं से इस तरीके से फंदा उठाऊंगी और इसको उल्टा बिन लूँगी। धागा पीछे, एक फंदा सीधा और तीन फंदों, धागा आगे करूँगी, तीन फंदों का एक कर दूँगी उल्टा, इस तरह अपनी तरफ को उल्टा बिन लूँगी। फिर धागा पीछे करूँगी, एक फंदा सीधा बिनूँगी और इसको इधर से फंदा उठाने के बाद इस तरीके से उल्टा बिन लूँगी। देखिए वही रिपीट करना है, वो इस तरीके से यहाँ से फंदा उठाना है, ये उल्टे फंदे के नीचे, फिर एक फंदा सीधा, तीन फंदों का एक फंदा, फिर एक फंदा सीधा, फिर ये देखिए यहीं से उठाना है, ये यहाँ से इसके इसके नीचे ये जो फंदा है उठाया, उल्टा बिना, फिर ये दो फंदों को भी उल्टा बिन लिया। फिर वही ये करना, यहाँ से उठाया, इसको उल्टा बिना और एक फंदा सीधा बिना, तीन फंदों का एक किया उल्टिया, फिर धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा बिना, तीन फंदों का एक किया, सॉरी यहाँ से देखिए इसके नीचे जो ये उल्टा भाग है इसको उठाना है, ये उठाया और इसको उल्टा बिन लिया और इन दो फंदों को उल्टा बिन लिया, एज स्टिच को भी उल्टा ही बिन लिया है। अब मेरे ये फाइव रो भी कंप्लीट होगी। अब सिक्स रो बैक साइड से, सिक्स रो हमें बैक साइड से कुछ नहीं करना है, वही रिपीट करते हुए जाना है। दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे, one two three four five, five फंदे उल्टे बिनने हैं। फिर वही दो फंदे सीधे, फाइव फंदे उल्टे, one two three four five, फिर दो फंदे सीधे, फिर फाइव फंदे उल्टे इस तरीके से, फिर दो फंदे सीधे।
इस तरीके से हमें फाइव फंदे उल्टे बिनने हैं, फिर दो फंदे सीधे बिनने हैं और एडजस्टिच का फंदा उल्टा बिन लेना है इस तरीके से। ये देखिए सिक्स रो की हमारी एक पैटर्न बन चुकी है और कुछ इस तरीके से डिज़ाइन बन के आता है। देखिए फ्रेंड, बहुत ही ब्यूटीफुल और सुंदर डिज़ाइन लगता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से पैटर्न बन के आता है और फ्रंट साइड से कुछ इस तरीके का दिखता है और देखिए फ्रंट साइड से कुछ इस तरीके का दिखता है और बैक साइड से कुछ इस तरीके का दिखता है। आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friend, bye.